हेलो दोस्तों मेरा नाम है नीरत स्वागत है आपका ITA Tricks YouTube चनल पर दोस्तों आज की वीडियो ITA के उन सभी student के लिए important होने वाली है जो कि अभी second year में है दोस्तों इस वीडियो में हम employee skill के most important question देखने वाले है जो कि आपके second year के लिए बहुत important होने वाले है आपके ITA के एक्जाम के लिए दोस्तों चाहे आपके CV trade से ITA कर रहे हो चाहे आप hitter से हो, turner से हो, electrician से हो या buyer man से हो अगर आप second year trade में है तो आपके लिए जो employee skill का एक्जाम होने वाला है उसमें जो question पूसे जाने वाले हैं तो सारे important question हम यहाँ पर solve करने वाले हैं यहाँ पर आपको कुछ question दिये जाएंगे और उसके option दिये जाएंगे आपको इन सभी question को बहुत द्यान से देखना है और अगर आपको इन कांसर आता है तो आप हमारा आंसर जाने से पहले अपना आंसर जरूर कमेंट कर देना कि आपको क्या लगता है कि इस question कांसर क्या होगा दोस्तों अगर आपको second year के employee skill के question का PDF चाहिए है तो आप comment में लगदेना कि हमको PDF चाहिए है तो हम उसका link आपको देदेंगे तो आप बहां से इसका link से डाउनूट कर सकते हैं इसका PDF या तो पर हम इसका link के description में भी देदेंगे तो आप बहां से इसका PDF डाउनूट कर पाएंगे दोस्तों अगर आपका Employability Skill से सम्मझत कोई भी डाउटर जाता है तो आप कमेंट में लग देना हम आपको सारा डाउट बहाँ पर किलियर कर देंगे और आपका जो Second Year का एक्जाम होने बाला है Employability Skill का तो उसके लिए सारे कोशन बहुत ही important होने बाले हैं तो आप इस वीडियो को ध्यान सा जरू देखिएगा तो चलिए शुरू करते हैं हमारे वीडियो दोस्तों Employability Skill में आपको 6-7 चैप्टर होते हैं जिनमें से आपको English Language, Computer Knowledge और Swaggarita, Employment इस तरीके के और भी 4-5 चैप्टर होते हैं जो कि आपको पढ़ना होता है उसके लिए आप अपनी बुक में भी देख सकते हैं यहां पर हम केबल आपको Most Important Question बताने वाले हैं लेकिन यहां पर आपको 3-4 Question ऐसे पूछ लिए जाते हैं जिनमें आपको बहुत ज़्यादा दिमाख लगाने की जरूरत होती है तो हम इन सारे Question को इस वीडियो में कबर करेंगे तो आप इस वीडियो को पूरे ज़रू देखना चलिए हम अपना पहला Question देखते हैं पहला Question है स्वाजाग रुक्ता कबोद खाली स्तान से होता है Option A है हिर्दाए B है ब्यक्तित्व C है मनुस्ट D option में है समाज दोस्तो हमारा आंसर जानने से पहले आप अपना उत्तर ज़रू कमेंड में करें ताकि आपको भी पता सल सके कि आप कितने आंसर सही कर पाते हैं तो हम जानते हैं मनुस्ट की व्यक्तित्व से उसकी स्वादार रुक्ता कबोद करा जा सकता है इसलिए A option सही हो जाएगा तीसरा question है आपको अपने साक्षातकार के लिए कब आने की योजना बनानी चाहिए साक्षातकार का मतलब होता है interview जब आपका interview होता है तो आपको कम से कम 30 मिनट पहले आने की योजना बनानी चाहिए इसलिए C option सही हो जाएगा आप देख सकते हैं दोस्तों, कितना ही crystal question आपको exam में पूछे जाएंगे, तो आप वीडियो को पूरे जरूर देखना, दोस्तों अगर आपको बहुत सारी question का answer पता है, तो आप comment में जरूर लिख गराना, कि आप in magic कितनी answer सही कर पाए हैं, चौता question है जो कि आपको English language से पूछा गया है Sunrise in the East इसमें कौन सा tense है दोस्तों जितने भी tense होते हैं बहाँ से एक नएक question आही जाता है तो आप tense को ज़रूर से ध्यान से पढ़ लीजिएगा इस question में आप देख सकते हैं Rise में यहाँ पर ES लिखा है CPU को computer का दिमाग कहा जाता है दोस्तों employee skill के question में CPU का full pump भी बहुत बार पूछा गया है जो कि central processing unit होता है तो आप इसे जरूर ध्यान से याद कर लेना CPU का full pump central processing unit question है नेमने में से कौन सा nonverbal sensorine का प्रकार है एक question आपको communication skill से लिया गया है यहां से भी आपको दो तीन question देखने मिल जाएंगे इसका answer हम आपको बताते है A option सही है क्योंकि तो सरीरिक हावा होते है जैसे हम इसारे से कुछ भी बूलते है तो यह nonverbal sensorine के अंतरगत आता है इसलिए A option सही हो जाएगा साथ बार question है सभी से प्रातनाई की समय पर पहुंचें इस बाके का सही अंग्रेजी इनुबाद क्या होगा अगर आपको तोड़ी बहुत भी इंग्लिस आती है तो इसका answer आप बता सकते है सभी से प्रातनाई की समय पर पहुंचें इसको हम जब इंग्लिस में translate करेंगे इसके लिए D option सही होगा All are requested to reach in time आटबा question देखते हैं संदेश बह संके तक है जो खाली स्थान कार करता है दोस्तों आप कि यहाँ पर कुछ question ऐसे अलग से लग रहे होंगे क्योंकि अभी तक आपने Ampliability skill की पढ़ा ही नहीं की है तो आप वीडियो को बीच में ना छोड़ें क्योंकि आँगे बहुत ही महत्मूर question है विसकांसर हम देखते हैं ग्राही के लिए प्रेरक की तरह संदेश कार करता है मतलब एउप्सन सही हो जाएगा नौबा question है MS bird में copy command की shortcut की है दोस्तों ITI की exam में shortcut की से एक दो question जरू पूँचे जाते हैं तो जितने भी shortcut की आप याद कर सकते हैं जरू कर लेना इसका answer है भी क्योंकि control plus C से हम copy कर सकते हैं दसबा question है नेमने लिखित में से क्या computer का output अपकरण है जितने भी input और output अपकरण है आप याद होने चाहिए क्योंकि यहां से भी एक नएक question पूँचा जाता है तो computer का output यहां पर आप देख सकते हैं printer होता है तो यहें आपका output अपकरण हो जाएगा ग्यारबा question है banking प्रक्रिया में कौन सा दस्तावेज पहचान पत्र के रूप में माने नहीं है यहां पर आप option में clear देख सकते हैं passport photo यहें आपको पहचान पत्र के रूप में माने नहीं होगी जबकि आधार कार्ट, driving license और voter ID यह सब आपके पहचान पत्र के रूप में माने हो जाएंगे बारबा question है एक computer network जो राष्टी है वा अंतर राष्टी सीमा में फैला होता है क्या कहलाता है यहां पर आपको LAN और बेन यहां से एक question पूचा गया है तो इनका full form भी आपके याद होना चाहिए LAN का full form होता है local area network और WAN का full form होता है wide area network तो 12 question का अंसर है B wide area network तेरबा question है जो कि आपको परियाबरान से संब्देत पूचा गया है नेमनले किट में से क्या उर्जा का नभीनी करन स्थरोथ है B option में लिखा हुआ है पबन उर्जा यहाई आपका नभीनी करन स्थरोथ है ते उदबा question है नेमन में से कौन सा good bye कहने से संब्दने थै जब भी हम किसी से see you सुन बोलते है तो उसके साथ में good bye भी बोल सकते है लेकर हम good warning के साथ या very good या how are you के साथ में good bye कभी भी भी नहीं बोलते है तो इसलिए B option सही हो जाएगा तो इसलिए B option है इन में से उध्मी का कार क्या है बितरन वेवस्ता तयार करना हुझी की वेवस्ता करना उपकरम का प्रिबंद अगर आप एक उध्मी है तो यह सभी कार्यापको करने होंगे मतलब D option सही हो जाएगा उप्रोक्त सभी सत्रबा question है नेमन में से कौन सा अच्छा संप्रेशन है आप खुद भी सोच सकते हैं अगर संदिस इसपर्ष्ट और सीधा है तो इसे हम अच्छा संप्रेशन बोलेंगे मतलब D option सही हो जाएगा अठार बा question है नेमन में से कौन search engine है बहुती सरल question है अगर आपको इनका answer पता है तो आप comment में चलो लिख देना तो गूगल आपका search engine होता है मतलब D option सही हो जाएगा और नईस बा question है ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए कौन सा गैस उत्तरदाई होता है यह option में देख सकते हैं ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए carbon dioxide उत्तरदाई होता है यहाँ पर कभी कभी आपको option में CO2 भी लखा मिल जाएगा तो इसे भी आप याद कर लेना कि CO2 को ही carbon dioxide उत्तरदाई बूला जाता है 20 वा question है साक्षात कार सिश्टाचार के अंतरगत निमनलेखित मैसे किया डू की स्राणी में आता है मतलब जब आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो आपको क्या करना है बहाँ पर तो C option में आप देख सकते हैं सांत सुबाव आपका होना चाहिए तो यह आपको साक्षात करके सिश्टाचार के अंतरगत आएगा मतलब C option सही हो जाएगा एक कईस वाकॉस्टन है इंटरनेट पर किया गया कोई अबैदकार क्या कहलाता है इस कांसर तो आपको पता ही होगा Cyber Crime मतलब B option सही हो जाएगा 22 वाकॉस्टन जो कि आपको फिलिंदा ब्लैंक्स में पूचा गया है He has good, خाली स्थान, money तो यहाँ पर आपको खाली स्थान की जहक के आएगा यह भरना है तो money के साथ में आपको मस्ट लगा सकते हैं मतलब D option यहाँ पर सही हो जाएगा He has good, much money मतलब उसे बहुत सारा पैसा मिला 23 सबा most important question है जो की हमेशा आपको पूचा जाएगा RAM का full form क्या होता है तो RAM का full form होता है Random Access Memory इसी के साथ में आपको ROM का भी full form याद कर लेना है जो की होता है Read only memory D option में जो लिखा हुआ है ठीक है, इसका A option सही हो जाएगा 24 सबा question है परियाबर अन्दिबस कब बनाया जाता है तो दोस्तों 5 जून को परियाबर अन्दिबस मनाया जाता है मतलब D option इसका answer हो जाएगा 25 बार जो की last question है बहुती स्रॉल है Clock में कौन सा स्वर है यहाँ पर आपको English language में जो स्वर और Benzen होते है मतलब बावल्स यहाँ पर बताना है तो Clock में आप देख सकते है O जो लेटर लिका हुआ है बहुती स्वर है मतलब बावल्स है इसलिए B option सही हो जाएगा दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आपने सभी दोस्तों में से share जरूर कर देना ताकि हमारी मेनत भी सपल हो सके और उन तक भी यह most important question पहुंच सके ताकि बहुए भी आपने एक्जाम में पास हो सके और आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप पिलीस हमारे चैनल को भी जरूर सबस्काइब कर लेना ताकि आईटियाई से सम्मनित आने वाली सभी अपडेट आप तक पहुंच सके आपका बहुमूल समय दने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद चलिए मिलते हैं नेस्ट वीडियो पर